अब गाइस इसमें हमने प्रिंट तो करवा लिया, लेकिन हमें इसमें यूज़र का भी जो गेस करा है वो भी दिखना चाहिए, राइट, कि यूज़र ने कौन सा नंबर के करा गेस करा है वो भी प्रिंट होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक और स्टेटमेंट लगवा देता हूँ जिसमें हम लिख देते हैं your guess was and simple guys हमने इसे यहाँ पे ये दे दिया, स्पेस दे दी, कंकैटिनेट कर दिया, कौन सा हमारा गेस वाला वेरिएबल जिसमें क्या है हमारी वैल्यू है, राइट, जो हमने गेस करी है। इसे अब क्या करके देख लेते हैं, एक बार रन करके देख लेते हैं गाइस। तो कहते हैं इसे बंद करके यहीं से रन कर देते हैं, क्योंकि अब हम दो यहाँ से रन करेंगे गाइस तो वो सिस्टम का पूरा रन होगा। यहाँ से रन हो गया गाइस ये, एंड यहाँ पे हमारे क्या है गेस आ गया। अब मैं कोई एक नंबर जनरेट कर दूंगा, मैंने गेस कर लिया 56, राइट, और मेरा यहाँ पे क्या आ गया, अब यहाँ पे थोड़ा अच्छा सा लग रहा है ये देखने में, your guess was, और दोबारा से अब हमें क्या करना है, कितने गैस बचे हमारे, 9 गैसेस बचे हैं, राइट। तो इसने कह दिया गैस अगेन। अब गाइस हम यहाँ पे इसे क्या कर देते हैं, अभी कमेंट आउट कर देते हैं, अभी मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है लाइन की। अब गाइस हम ये चेक कर लेते हैं कि अगर यहाँ पे हमने एज्यूम कर लिया कि जो हमारा यूजर है वो क्या डालेगा, इंटीजर वेरिएबल्स मतलब नंबर्स ही डालेगा, उसे भी पता है कि यहाँ पे क्या डालेंगे, हमारे नंबर्स चेक हो रहे हैं ना कि करेक्टर्स, राइट। तो अब हमें चाहिए गाइस कि जो हमारा रैंडम नंबर जनरेट हो, यूजर के पास एक हिंट जाए कि अगर उसने जो नंबर इनपुट करा है वो जाए कि क्या वो रैंडम नंबर से छोटा है, मतलब रैंडम नंबर जो उसने इनपुट करा है वो उससे छोटा है या नहीं। तो मैं यहाँ पे एक if condition लगा दूंगा, रैंडम नंबर जो हमारा जनरेट हुआ था गाइस उसका लगा देंगे क्या रैंडम नंबर छोटा है किससे, हमारे गेस से, और अगर ये छोटा है और अगर ये हमारा छोटा है तो बेसिकली गाइस यहाँ पे क्या कर दें हम, एक उसके लिए हिंट प्रिंट कर दें, system dot out dot print L N, क्या प्रिंट कर दें, स्मॉलर देन क्या गेस से, राइट। एंड यहाँ पे हमने क्या दे दिया गाइस, गेस दे दिया अपना, स्मॉलर देन गेस। यहाँ पे तो हो गई हमारी गाइस क्या, अगर हमारा रैंडम नंबर छोटा है किससे, गेस से, जो हमने नंबर गेस करा है, तो हमारे पास यूजर के पास क्या चली जाएगी, एक हिंट चला जाएगा कि जो तुमने नंबर इनपुट करा है वो क्या है उससे छोटा है, मतलब रैंडम नंबर जो है जो चूज करना है वो उससे छोटा है जो नंबर तुमने चूज करा है। और एक हिंट और दे देते हैं, अगर ग्रेटर के उस पर होगा इसकी, अगर वो नंबर बड़ा हो, रैंडम नंबर बड़ा हो जो हमने चूज करा है, मतलब गेस चूज करा है, तो if random number is greater than क्या गेस, तो यहाँ पे उसके पास क्या हिंट चला जाए। और मैंने यहाँ पे गाइस if पे क्या दे दिया सेमीकोलॉन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका लॉजिक गलत हो जाएगा। तो सिंपल हमने यहाँ पे क्या दे दिया, एक सिस्टम फाइल दे दी dot out dot print L N, यहाँ पे दे दी is greater than जो हमारा गेस है उससे बड़ा है, एंड यहाँ पे कंकैटिनेट कर दिया और यहाँ पे क्या लिख दिया गाइस गेस, राइट, यहाँ पे लगा दिया फुल स्टॉप, यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस दे दी एंड ये हो गया गाइस हमारा यहाँ पे पूरा। अब गाइस हमारी दो कंडीशन हो गई हैं कि एक तो रैंडम नंबर हमें जनरेट करके बता देगा ये कि अगर छोटा है तो, बड़ा है तो ये हिंट दे दिए। अब गाइस हमारी दो तो कंडीशन पूरी हमने यहाँ पे लगा दी है, एक हमारी तीसरी कंडीशन और चूज करनी रह गई, वो क्या, अगर जो हमारा रैंडम नंबर है वो गेस के इक्वल हो, अगर हमारा गेस करेक्ट हो तो वो भी तो देखना है हमें। तो मैं सिंपल क्या कर दूंगा, एक इफ कंडीशन लगा दूंगा, क्या random number double equal to क्या हमारे गेस के नंबर। तो गाइस यहाँ पे क्या हो जाए, जैसे ही हमारा रैंडम नंबर गेस के इक्वल हो जाए वो क्या जीत जाए यहाँ पे, राइट। तो इसके लिए हमें एक वन का एक अलग वेरिएबल बनाना पड़ेगा, तो आप वो बना लेते हैं गाइस। मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लूंगा गाइस, जहाँ पे हमारा रैंडम नंबर का वेरिएबल बनाए, और मैं किस टाइप का बनाऊंगा, बूलियन टाइप का, हैज वन। हैज वन में यहाँ पे जो हमारी इनिशियल वैल्यू होगी गाइस, इसकी इनिशियल वैल्यू क्या होगी, फॉल्स, कि हमारा जो प्लेयर है अभी वन नहीं करा है, राइट। तो मैंने बूलियन वैल्यू जानबूझ के चूज करी है क्योंकि दो ही कंडीशन हो सकती हैं गाइस, या तो वो जीतेगा या नहीं जीतेगा, राइट। अब यहाँ पे मैंने चेक कर लिया, तो अगर वो जीतेगा तो यहाँ पे हैज वन में क्या चला जाए, ट्रू वैल्यू चली जाए, क्योंकि अब वो जीत चुका है, राइट। अब गाइस ये हैज वन में तो ट्रू वैल्यू चली गई हमारी। अब अगर गाइस हमारी, हमें क्या चाहिए कि अगर ये वैल्यू क्या हो जाए, ट्रू हो जाए हमारी, तो ये वाला जो इफ वाली कंडीशन है, क्योंकि गाइस अब हाँ फॉर लूप है तो ऑलरेडी अगर हम जीत गए तो क्या फॉर लूप टर्मिनेट हो जाए हमारा, राइट, हम लूप से एकदम बाहर आ जाएं। तो उसके लिए क्या यूज करेंगे हम, ब्रेक यूज करेंगे। तो जैसे ही मैं यहाँ पे ब्रेक रन होगा, जैसे ही अगर वो वैल्यू ट्रू हो गई, अगर गेस हमारा इक्वल है तो वो क्या लूप से बाहर आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, लूप रुक जाएगा गाइस। इसे एक बार कंट्रोल ए करके गाइस कंट्रोल ऑल्ट एल कर देते हैं ताकि ये पूरा हमारा सही से एडजस्ट हो जाए। एंड ये वाला जो कोड है हमारा इसे डिलीट ही कर देते हैं गाइस कि अब हमें ज़रूरत नहीं है। तो ये तो हो गया गाइस हमारा पूरा कॉन्सेप्ट कि बेसिकली जितनी तीनों कंडीशन थी ये हो गई, ये भी हो गया हमारा, और ये रैंडम नंबर था इसका भी हो गया है, राइट। अब हमें अगर जीत चुके हैं गाइस और ये बाहर आ चुका है तो उसकी भी अब हमें कोडिंग लिखनी पड़ेगी। तो अगर हमारा ऑलरेडी ये क्या हो चुका है, जीत चुका है, हैज वन, राइट, तो क्या हो जाए यहाँ पे, इसके लिए एक वैल्यू प्रिंट हो जाए कि आप जीत गए। अब गाइस यहाँ पे मैंने इफ में क्या लिखा है, सिर्फ हैज वन, हैज वन दिया है, राइट। इसमें दो तरीके से दे सकते हो आप, क्योंकि ये वैल्यू हमारी बूलियन है, अगर वो जीत चुका होगा तो उसकी वैल्यू क्या होगी, ट्रू होगी। तो इफ में अगर हैज वन है, ट्रू है, तो लूप चलेगा अंदर, मतलब इफ कंडीशन चलेगी। अब गाइस क्योंकि अगर और हैज वन फॉल्स है, क्योंकि हैज वन हमारे ऑलरेडी फॉल्स ही है, तो वो नहीं चलेगा। ये एक तरीका ये है, एक तरीका ये भी है गाइस, ये भी लिख सकता हूं मैं, ये चेक भी कर सकता हूँ, has one double equals to true. But इस चीज का मुझे कोई फर्क पड़ेगा नहीं गाइस, क्योंकि ये सेम ही चीज है, ये थोड़ा सा ज्यादा कंसाइज है हमारा तरीका, तो हम इसे ही यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या प्रिंट कर सकता हूँ, system, system dot out dot print L N, मैं यहाँ पर टाइप कर सकता हूँ करेक्ट यू विन. और यहाँ पे एक कंडीशन क्या दे देंगे गाइस, अगर नहीं जीते तो, तो यहाँ पे मैं क्या दे दूंगा, एल्स दे दूंगा गाइस, क्योंकि दो ही कंडीशन हो सकती है यहाँ बाहर आके, या तो वो जीतेगा या नहीं जीतेगा। तो मैं यहाँ पे system dot out dot print L N दे दिया और यहाँ पे क्या कह दिया हमने, यू लूज, राइट। तो मैंने यहाँ पे कर दिया गेम ओवर यू लूज।
यहाँ पे हमारा ये तो हो गया। अब इसके बाद हमें एक चीज़ और चाहिए गाइस, हमें ये भी तो बताना है यूज़र को कि आखिर अगर हम हार गए तो वो जो नंबर था जो हमें गेस करना था वो था क्या, राइट। तो हम यहाँ पे लिख देंगे द नंबर वॉज, और यहाँ पे क्या रैंडम नंबर था हमारा, और ये हमने यहाँ पे दे दिया गाइस। तो गाइस यहाँ पे हमारा ये पूरा कॉन्सेप्ट हो चुका है, सब कुछ यहाँ पे कोई चीज़ बची नहीं है, हमने सारी कंडीशंस लगा दी और चेक कर लिया है। अब इसे क्या करके देख लेंगे, एक बार रन करके देख लेंगे गाइस कि ये हमारा वैसे ही चल रहा है जैसा इंटेंट था हमारी, या इसमें कोई गड़बड़ हो गई हमारे। तो guys let the game begin. तो मैं यहाँ पे शुरू करता हूँ गाइस, टी से स्टार्ट करते हैं। मुझसे एक गड़बड़ हो गई, ये जो मैंने इफ कंडीशन लगा दी है मैंने किसमें लगा दिया, फॉर लूप के अंदर लगा दी गाइस, लेकिन मुझे ये कहाँ लगानी थी, फॉर लूप के बाहर लगानी थी। तो मैं सिंपल इसे यहाँ फॉर लूप के बाहर कॉपी पेस्ट कर दूंगा। इस चीज़ का आप भी ध्यान रखना गाइस, जो फॉर लूप की यहाँ पे क्या थी हमारी ब्रैकेट्स यहाँ पे हैं, राइट। तो मैं सिंपल यहाँ पे इसे यहाँ पे फॉर लूप के बाहर लगाना है। तो सिंपल एक बार और रन करके देख लेते हैं एंड दोबारा एक बार खेल के देख लेते हैं गाइस कि हमारा सही आ रहा है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे क्या दिया, 50 दे दिया, और मेरा गेस क्या आया, it's smaller than 50, smaller than 50, then क्या टाइप करके देख लेते हैं, 40, smaller than 40, okay, smaller than, smaller than 30, <laughs> then 20, okay, smaller than 20, and then अब 10 दे के देख लेते हैं, okay, it's smaller than 10, smaller than 10। अब क्या देख ले, दे के देख लेते हैं, 5 is greater than 5। सो अब गाइस मेरे पास कितने ट्राई, चार ट्राइज ही बचे हैं गाइस, और ये क्या है ग्रेटर देन 5 है, तो मैं यहाँ पे 7 दे के देख लेता हूँ। And guys there you go, I win ये। <laughs> अब गाइस इसमें हमारा ये तो जो लॉजिक था वो तो हमारा सही हो गया, यहाँ पे हम जीत गए, राइट। अब लेकिन इसमें अभी एक कमी है गाइस हमारे कोड में। अगर आप देखो तो ये क्या है, हमारी इफ कंडीशन पहले एक बार ये ये चेक करेगा, एक बार ये ये चेक करेगा, और जब दोनों कंडीशन ये रिजल्ट नहीं होंगी ये ये चेक करेगा। तो गाइस ये जो हमारा लॉजिक है थोड़ा सा एक्चुअली गलत है, क्योंकि हमें ये क्या हम ज़्यादा फंक्शनैलिटी चलवा रहे हैं इससे कि तीन तीन बार गेस करवाना पड़ रहा है हमें, राइट। तो मैं इसमें एक चीज़ कर सकता हूँ, इफ ये चेक हुआ, अगर ये नहीं होगा गाइस तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसे सिंपल एल्स if दे सकता हूँ इसे, क्योंकि अगर इफ गाइस ये हुआ कि जो हमारा गेस है वो क्या है, छोटा बड़ा है रैंडम नंबर से, तो इफ वाली कंडीशन चल के ये दो कंडीशन नहीं चलेंगी गाइस फिर हमारी, और सिंपल दोबारा लूप चल जाएगा। अगर ये वाली कंडीशन नहीं चली तो क्या चेक करेगा, ये वाली कंडीशन चेक करेगा। ये वाली कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो गाइस हमारे फिर यहीं पे रुक जाना चाहिए, फिर लूप चल जाना चाहिए, ये कंडीशन नहीं चल-, चलनी चाहिए हमारी एल्स इफ वाली। तो यहाँ पे और ये क्या होनी चाहिए, लास्ट कंडीशन। तो मैंने यहाँ पे क्या दे दिया, सिर्फ एल्स दे दिया। एक बार रन करके देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे एक एरर आ रही है गाइस कि मेरा कहीं पे कुछ छूट गया है यहाँ पे। एंड गाइज यहाँ पे जो हमारी एरर आ रही है, ओके, और यहाँ पे मुझसे एक गलती हो गई कि अगर मैंने यहाँ पे इफ चेक करवा लिया फिर एल्स इफ दे दिया, राइट। अब बेसिकली गाइस जब ये वाली कंडीशन, दोनों कंडीशन अगर हमारी नहीं चलेंगी तो बेसिकली तीसरी ही कंडीशन क्या होगी, हमारी ट्रू होगी। तो यहाँ पे सिंपल मुझे कंडीशन कोई चेक करवाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे मैंने सिंपल क्या दे दिया, एल्स दे दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे एक बार रन दोबारा करवा के देख लेते हैं गाइस। बेस्ट कंडीशन होती है गाइस, आप एक बार अपने कोड को जरूर रन करवा के देखा करो, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है गाइस हमारी ऐसी एरर आ जाती हैं जो बहुत छोटी सी एरर्स होती हैं और कई बार एकदम से समझ में नहीं आता कि एरर क्यों हुई, राइट। और यहाँ पे इनपुट करके देख लेते हैं दोबारा से 50। ओके गाइस, तो ये हमारा सही वर्क कर रहा है। एक बार हम गलत कंडीशन वाला भी देख लेते हैं कि अगर हमारी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, मैं हार जाता हूँ तो कैसी। ओके गाइस, तो ये हमारा जो अगर मैं हार गया, game over, you lose, the number was 44। तो बेसिकली गाइस मैं यहाँ पे क्या हो गया, हार गया। तो ये उस जो हमारी लूजिंग वाली कंडीशन है वो भी क्या कर रहा है, सही वर्क कर रहा है ये।